Welcome to Dev Mtr. Finally आज आपके सामने है न्यू लॉन्च 2023 की बजाज की pulsar 220F का E20 OBD2 वाला मॉडल। इस बाइक में कंपनी ने क्या क्या बदलाव किए हैं, नए फीचर्स क्या हैं, माइलेज क्या है, टॉप स्पीड क्या है, प्राइस बढ़ने के बाद अब इसकी नई ऑन रोड कीमत क्या है, सारी जानकारी देने वाला हूं। कलर की बात करें तो टोटल तीन कलर मिल जाते हैं, जिसमें आपको ब्लैक के ऊपर में ये रेड कलर के ग्राफिक्स आप देख रहे हैं। इसके पहले सबसे बड़े अपडेट की बात करें तो ये बिल्कुल ही लेटेस्ट वाला मॉडल आप देख रहे हैं। यहाँ पर E20 का स्टिकर लगा हुआ है, ये E20 fuel को सपोर्ट करती है। OBD2 वाला मॉडल आप देख रहे हैं। पंद्रह लीटर की टंकी मिलती है, ऊपर में रेड कलर के ग्राफिक्स मिलते हैं और साइड में आपको पल्सर का थ्री डी क्रोम में लोगो मिलेगा। रेड कलर के नए डिजाइन के ग्राफिक्स हैं, जिसके सेंटर में आपको एक जाली मिलती है जिससे हवा वगैरह पास हो सके। देखने में ये 220 पल्सर 150 से काफ़ी बड़ी नजर आती है। साइड में भी आपको रेड कलर के ग्राफिक्स मिलते हैं। ऊपर में दो छोटे छोटे फोल्डेबल मिरर का सेटअप मिल जाता है। बाकी ये जो वाइजर है वो काफ़ी बल्कि और हैवी है। हेडलाइट के ऊपर में दो छोटे छोटे पायलट लैंप दिए गए हैं, वो भी हेलोजन में। ऊपर में आपको हाई बीम के साथ हेलोजन हेडलाइट, नीचे में आपको प्रोजेक्टर हेलोजन हेडलाइट का सेटअप मिलता है। सबसे पहले मैं इंजन को ऑन कर देता हूं। तो जैसे ही इंजन इसका ऑन हो जाता है तो इसकी जो हेडलाइट है प्रोजेक्टर वाली ये ऑन हो जाती है। यहाँ पर आपको लो बीम के साथ प्रोजेक्टर मिलता है, जबकि हाई बीम के साथ आपको हेलोजन हेडलाइट का ही सेटअप मिल जाता है। तो इसमें कंपनी को कम से कम एलईडी प्रोजेक्टर का सेटअप देना चाहिए। अब भाई इसकी जो फेयरिंग है ना वो काफ़ी लोगों को पसंद आती है। फुली फ्लेक्सिबल इंडिकेटर मिल जाते हैं। बाकी इंजन को अभी हम बंद कर देते हैं। और इसके फ्रंट का जो मडगार्ड है वो आपको थोड़ा सा carbon fibre touch, glossy finish और रेड कलर के ग्राफिक्स के साथ मिलता है। फ्रंट में 280 mm की डिस्क मिलती है, जिसमें सिंगल चैनल एबीएस आपको मिल जाएगा। नब्बे नब्बे सत्रह का ट्यूबलेस टायर मिलेगा। फ्रंट में telescopic with anti friction bush वाले सस्पेंशन का सेटअप मिलता है। अभी हम चलते हैं बाइक के रियर की तरफ। तो यहाँ पर जो पैनल है ये भी आपको थोड़े से कार्बन फाइबर टच के साथ मिलते हैं। ऊपर में 220F का स्टिकर है, जिसमें रेड कलर और कार्बन फाइबर टच का इस्तेमाल किया गया। बाकी जो सीट है वो आपको काफ़ी अच्छी अच्छी कुशन वगैरह के साथ मिलती हैं, जो कि स्प्लिट में है। 790 mm के आसपास सीट हाइट मिलती है। यहाँ पर आपको टैंक पैड मिल जाता है। सबसे पहले मैं बाइक के इंजन के एग्जॉस्ट के साउंड को सुना देता हूँ, जैसा कि ये नया मॉडल है। तो OBD2 sensor लगने के बाद इसका जो इंजन है वो थोड़ा सा रिफाइन हो चुका है प्रीवियस वाले से। क्लिप ऑन बार, हैंडल बार मिलती है और इसमें आपको वही सेमी डिजिटल मीटर कंसोल का सेटअप मिल जाता है, जिसमें ABS, headlight, gear neutral indicator, turn indicator और यहाँ पर आपको ब्लू कलर की लाइट मिलती है डिस्प्ले में। यहाँ पर आपको स्पीडोमीटर, ओडोमीटर मिल जाता है, रियल माइलेज इंडिकेटर मिल जाता है। इसमें आपको DTE भी मिल जाता है, डिस्टेंस टू एम्प्टी वाला भी फीचर्स मिलता है, बट इसमें आपको गियर शिफ्ट इंडिकेटर नहीं मिलेगा। बाकी साइड में यहाँ पर आपको आरपीएम मीटर दिया गया है, आरपीएम लिमिट की लाइट है, oil indicator, check engine, engine temperature की वार्निंग की लाइट है। माइलेज देती है ये बाइक आपको एक लीटर में 35 kmpl का और टॉप स्पीड जाती है 135 किलोमीटर प्रति घंटे के आसपास। यहाँ पर आपको पासिंग, अपर डिपर, इंडिकेटर और हॉर्न, बाइक में आपको डुअल हॉर्न मिलते हैं, जिससे आपको काफ़ी अच्छा साउंड मिल जाता है। स्लीपर क्लच वगैरह इसमें आपको देखने को नहीं मिलेगा।
160 किलोग्राम बाइक का टोटल कर्व वेट है और इसके जो फुटपैक्स हैं वो आपको थोड़े से पीछे की तरफ दिए गए हैं, जिससे स्पोर्टी राइडिंग पोजीशन मिल सके। DTSI twin spark वाला इसमें इंजन दिया गया है, जैसा कि दो स्पार्क प्लग इसमें आपको मिल जाएंगे। इंजन गार्ड भी आपको काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी, एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। सबसे अच्छी बात इसमें आपको ऑयल कूलर मिल जाता है, जिससे इंजन में हीटिंग की दिक्कत ना आए। इसमें 220 सीसी का oil cooled four stroke twin spark DTSI FI वाला इंजन दिया है, जो 20.4 पीएस की मैक्स पावर देता है 8500 आरपीएम पर और 18.55 एनएम का टॉर्क पैदा करता है 7000 आरपीएम पर। बाइक का जो इंजन है वो पहले से काफ़ी रिफाइन हो चुका है, वाइब्रेशन भी इसकी जा चुकी है। बाकी यहाँ पर आपको एक मेटल की ब्लेड मिलती है। साइलेंसर अगर आप देखेंगे तो भाई थोड़ा सा पनडुब्बी जैसा लगता है देखने में, काफ़ी लंबा है और इसके ऊपर में भी मेटल की ब्लेड वगैरह लगाई गई जिससे हीटिंग वगैरह की दिक्कत ना हो। पीछे में आपको नाइट्रॉक्स वाले एडजस्टेबल और कैनिस्टर वाले सस्पेंशन का सेटअप मिलता है। पीछे वाले टायर की बात करें तो 120 80 17 प्रोफाइल का टायर मिलता है। टायर की जो ग्रिप है वो कुछ ऐसी है कि आप इसको थोड़ा बहुत ऑफ रोडिंग में भी यूज कर सकते हैं। पीछे में 230 mm की डिस्क मिलती है, लेकिन इसमें आपको पीछे में एबीएस नहीं मिलेगा। इसके पीछे में पिलियन के सपोर्ट के लिए स्प्लिट वाले ग्रेव हैंडल, स्प्लिट वाली एलईडी टेल लाइट मिलती है, वो भी ओल्ड लुक में। हेलोजन वाले टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं। पीछे वाले टायर की चौड़ाई है 120 mm। साइड से देखें तो भाई काफ़ी अच्छी लगती है। 1350 mm का व्हील बेस और ग्यारह सौ पैंसठ एम एम की हाइट मिलती है। बाकी यहाँ पर आपको मिल जाता है स्प्लिट वाला क्रैश गार्ड, जो कि अभी असेंबल नहीं है। और यहाँ पर आपको साड़ी गार्ड भी मिल जाता है। फोल्डेबल वाले फुटपैक्स मिलते हैं जिसमें रबर की ग्रिप का यूज किया गया है। और यहाँ पर आपको बॉक्स वाला स्विंग आर्म मिलता है और आप इसको यहाँ से एडजस्टमेंट भी कर सकते हैं। व्हील को एकदम सेंटर में भी रख सकते हैं। ओपन चैन सेट कवर दिया गया है। गियर की अगर हम बात करें तो इसमें आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स का सेटअप मिलता है। बाइक में टोटल आपको पांच गियर मिल जाते हैं। टू वाल्व वाला ये इंजन है, इसमें आपको फोर वाल्व वाला इंजन नहीं मिलता है। साइड स्टैंड इंजन गॉडअप का सेंसर फीचर्स मिल जाता है जो गियर की पोजीशन में काम करता है। इंजन जो है वो इसका टोटल एफआई वाला है, मतलब इसमें आपको कम से कम एक से डेढ़ लीटर पेट्रोल आपको मेंटेन करना पड़ेगा। तो प्राइस की बात करें तो Bajaj Pulsar 220F OBD2 की नई एक्स शोरूम कीमत है एक लाख इकतालीस हज़ार दो सौ उन्नीस रुपये। बाइक की नई ऑन रोड कीमत है अप्रॉक्स में एक लाख बहत्तर हज़ार नौ सौ अठहत्तर रुपये। ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको बताई है ROLTA Bajaj Baguiati Vip road Kolkata showroom की। अगर आप कोलकाता, हावड़ा, हुगली आसपास से हैं और बजाज की कोई भी latest bike E twenty O B D two वाली लेना चाहते हैं तो आप शोरूम के नीचे दिए हुए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको यहाँ पर सारी बाइक अवेलेबल हो जाएंगी। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और Dev Mtr चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप भी अपनी सिटी की ऑन रोड कीमत जानना चाहते हैं तो कमेंट करें अपनी सिटी का नाम, मैं आपको रिप्लाई करके बता दूंगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।